प्रेंका गांधी की ये आंधी आखिरकार कहां जाने वाली है किसको ले डूबेगी ये तो समय बताएगा लेकिन आखो बता दे महा सचिप बनने के बाद पहली बार प्रेंका गांधी मेगा रोडशो करने जा रही है लखनौ में 9 घंटे का मेगा रोडशो होगा और इसमें लगातार अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, हमारे संभाधता, हमारे ब्यूरोट्रीफ लगातार हमाई साथ बने हुए, अब मैं चाहूंगी जो पैनलिस्ट हमाई साथ रहेंगे, उनका भी स्वागत कर देती हूं, लगातार हम उसे जानेंगे कि आखिरकार उनका इजवी भी हमाई साथ जोड़ चुकी है, आपका भी स्वागत है, आप चारों का स्वागत करती हूं, पहले मैं रियक्शन लेना चाहूंगी कि BJP की ओर से आखिरका इसको लेकर किस तरह से सोचा जा रहा है, प्रेंका गांधी सामने आ चुकी है, कहा जा रहा है कि प्रेंक कि दिया काम की अलगी है, हम ना तो कुछ सोच विचार हमारे मन में कुछनी है इस विशे में, ठीक है, उनका पार्टी के महासची बनाई है, उनका अपना रोडशो है, और अच्छी बात है, अगर प्रेंका जी तो परिवारिक पर पार्टी है, इसमें कभी उभर के कोई आ उसका पता ही लगा, नहीं तो आज गांधी परिवार के अलावा और भी चहरे नजर आते, जैसे बहुत वरिष्ट नेता थे राजेश पाइलेट जी जोनोंने पार्टी संगठन के लिए बहुत रादिन काम किया राजीव जी के बाद माधराव सिंध्या जी जैसे चहरे थ होता क्योंकि वह गादी लिए लगता उनके पीछे यह बड़ी विडमना है चलिए परिवारवात को लेकर आपने तो जनता देख रही है चलिए वापस आपके पास आउंगे पहले एक एक करके पॉलिटिकल व्यक्षिंस भी पर बहुत जरूरी है लेकिन अभी मैं आप सब के विचार जाना चाहूंगे के मिश्रा जी क्या कहेंगे इसको लेकर प्रियंका गांधी के आन्दी समझें या अभी सिर्फ जो है चनावी मोड दिखाई दे लाए उनका अपना यह पॉलेटिकल जो है स्टेट्मेंट होता है फैक्ट यह है कि आज जितना जनता देखेगी उससे कहीं ज्यादा हमसे आपसे ज्यादा जितनी पॉलेटिकल पार्टियां हैं उनके स्टेटिस्ट उनके नेता इस रैली पे निगाह लगा के रखे होंगे उनके आफिसेज में यह सत्य है सर कंप्लीट कर लेने जीजिए मुझे अपने हैड आफिस में जाके पूछे किस नए चेहरे की तलास थी आप यह देखिए बीजेपी में जब मोदी जी को लांच किया गया था तो चुनाओं को जीतने के लिए होने को तो आडवानी जी भी बहुत पुराने चेहरे थे उनको हटा करके मोदी जी को आगे किया गया क्यों किया गया इसका जवाब लेंगे रणनीतिक पहल थी बीजेपी के कुछ चाहत थी और उसका फायदा मिला यही देखे सपा बसपा का दो तीन महीने पहले जब गड़बंधन हुआ था कॉंग्रेस को नहीं पूछा था तो मैंने एक एनालिसिस की थी मैंने बोला था मैंने बोला था कॉंग्रेस को सायद अब बैसाखियों का गड़बंधन की बैसाखियों का दूसरी पार्टियों की बैसाखियों का सहारा छोड़ करके अपने आपको मजबूत करना चाहिए ठीक है वह भविसवारी अब मुझे सत्य प्रतीत हो रहे हैं यह जाने किसी बैसाखी की जरुतिया आप यह कहना चाहते है चली मैं वापिस आओंगी इस पर हम ओपनली बहस करेंगे बात करेंगे लेकिन पहले मैं सपा की और से रियक्शन लोंगी सर किस तरह से ले रहे हैं इसको आप मनोजी अदर जी निस्ति तोर पे स्वागत की योग है किसी अगर एक नए और यूथ कॉंग्रेस में इंट्री हुई है तो उनका स्वागत करना चाहिए और मैं उनका स्वागत करता हूं तरपदेश की राजनीत में आज की रेली की जो उन्होंने फिक्स की है उसके लिए उनको घेर सारी बाती राजनीत में एक बात को समझना पड़ेगा हमेशा नहीं तुझी इस चीट को कि कोई जब भी लॉंच होता है का बाता है तो उस पर तमाम सारी प्रतकरियां राजनीतिक दिल करते हैं लोग तांतरिक विवस्था है कोई प्रियंका गांधी के आने के बाद कांग्रेस उत्तर प्रदेश में वहूमत में नहीं आ जाएगी कोई प्रियंका गांधी के ना आने से कांग्रेस के स्थिट बहुत बहुत बहतर भी नहीं थी लेकिन पार्टी के कार्करताओं की ताकत सबसे महत्रपोन होती है अगर पार्टी के कार्ण करता है यह दो नाओं में चलने का जो विचार होता है यह लेकर चले आता है आग वापस आपके पास आउगी रजा रिजवी जी किस तरह से समझें आप वरिश पत्रकार है अगर हम इसको समझें किसकी जमीनी हकीकत को तो क्या संजीवनी देने का काम कर पाएंगी प्रियंका गांधी देकि जमीनी हकीकत यह कि जो प्रियंका गांधी को इस समय पर उतारा गया है यह टाइम फैक्टर ठीक नहीं है ठीक है ठीक है ऐसा क्यों पहले प्रियंका गांधी लाओ बता रहा हूं उसको बता रहा हूं प्रियंका गांधी लाओ पूरा और अब बार्ति जंतापार्टी की सरकार देश में नहीं बन गरगी कि यह तो मतलब बारती जनतापार्टी की तो मतलब नशाइब यह कहना चाहते हैं यह बहुत देर मिल Susie काटे सब दुरूस्त हैं आप देखे हैं कि विजवल यह मुहसिन दिखा रहा हैं थे हों काही पिलेंका का कारी करम कहीं फुस्ट ना हो जाए नौ बजे आना था उनको यहां उनुन में पता किया कि अभी भीड नहीं आई है तो राहूल गांदी ने प्रोगाम बनाया कि आंध्रा भावन हमें जाना है वहां धरने पर बैठे हुए हैं उस कारी करा में जाएंगे तो वहा इसको आपने उत्तरपरदेश का पूर्वी का बना दिया इंचार क्या है बड़ी बड़ी चीज है मतलब यह आप में पिनिंका गांधी को क्या बताना चाहते हैं कि मतलब वह उसका करती बहुत चोटा है तो दुर्गा का अफ्तार बता दिया है इंद्रा इस बैक के नारे लग रहे हैं और लंका देहन के लिए किस तरह से राक्षा राक्षास का संगार करना एक तमाम यह इस तरह की जो नारे बाजी है जो कोड़ से वो दिखाई दे रहे हैं अब आप समझेंगे लोग इस पर अपना प्रश्वी जीजिश करिए आपके छेतर में जाका सेंध मार करने की कोशिश है सीधे चनौति देने की कोशिश की जा रही है वाके में बहुत एक सोचने वाली बात है एक महासची बहुत बड़ा पद है पार्टी का केंद्री नेतर्तु से आ रही है और उनके लिए जो ने कहा है कि होडिंग पोस्टर लगाना तो खेर पार्टी कहा कोङ्रिस के करेजर सामने आते हैं और नाजर आरहे हैं कि देखिये हमने तो पूरे प्रदेश जो यहां पे लखनाना में पूरी तरह से पोस्टर से पाट दिया है सिर्फ नज़र आ रहा है कि कांग्रेस पार्टी का वर्चस्फ है तो क्या इशारा उनका कहीं और ने चाहता हो दिखाई दिरा गांधी परिवार एक प्रिष्ठार प्रचारक भी है और नहीं कोई ऐसा नहीं है कि प्रियंका जी को नई कांग्रेस में है पहले भी काफी लंबे टाइम से अपनी सुनिया जी के लिए राहूल जी के लिए और प्रचार प्रसार करती आई है दस्यों साल से काम कर रहे है ठीक है आज नया चेहरा कहा जा रहा पार्टी के अंदर मगर चेहरा बड़ा पुराना है और पार्टी में काम करती आई है नगर क्या है सालेंट रूप से देखिए न अभी जो तीन राज़में के जो मुखे मंतरी बनें बहुत चोटे दिल के हैं यह भारती है राजनीत में किसी के पदारपन का पार्टी में आने पे स्वागत करने के लिए पास दो सब नहीं है पार्टी में तो मनोजी पहले हैं पहले आपके संग्यान के लिए बतादो तीन मुखे मंतरियों का जो तीन मुखे मंतरियों के नाम चुने गए परमुक थासे उस बैठा के अंदर मनोज यादर जी मनोज यादर जी ताकि लोग सुन भी सके तीन मुखे मंतरियों चुने थे जो तीन दिन तक जो ना कारे करम चुने का उसमें प्रमुक रोप्से प्रियंगा गांदी का हर बैठकों में होना बहुत ज़रूरी था करा गया मनोज यादर जी मेरा समार आपसे नहीं रहेगा मनोज यादर जी इसका जवाब देंगे क्या कॉंग्रेस को साथ में क्यों नहीं लिया क्या आपको नहीं लग रहा है आपर कि आप प्रियंगा गांदी को प्रोजेट करने के बाद कहीं जादा ताकत बढ़ती भी नजर आ सकती है समाजवादी पार्टी बहुजन समाज पार्टी और आरेलडी के साथ मिलके उत्तर प्रोजेश में जिस तरीके का चुनावी संकल्प लिया गया है उससे ही बीजेपी को पार पारना मुस्किल है कॉंगरेश को साथ क्यों नहीं लिया इस इसावाजर क्यों जब बचरहिया बड़ा डल है हम क्यों बचरहे लिए कहां हम बचरहे भई तो क्या कहैंगे क्यों नहीं लिया साथ मे अगर समय बताएगा चुनाव इंके पक्षभरे Bye लिखा मुपसाब पे ले लेंगे जो मद्धपरदेश में चुनाव था समाजवाधी पार्टी गोडवाना के साथ लड़ी है कांग्रेस के साथ नहीं रड़ी है चांग्रेस को साथ लेते हुए अप्शारी कैलान तो नहीं किया गया ना क्यों नहीं समझते हैं इसको क्या ठीक है पीछे से अभी इंतिजार किया जा रहा है कि जब चुनाव में वोट प्रक्तिशित सामने होगा जब लोग सामने होगे तो नीतु जी बताईए आप सपा बस्पा नहीं कांग्रेस ने मतीर पांच राज्यों के चुनाव में बता लेकिन यहां वोट मिलता है वो जात ब्रादरी के वोट से मिलता है इस पर भी मैं आऊंगी क्योंकि कहीं ना कहीं पुछी तरह से कोशिश की जाएगी ब्रामट वोट बैंको साथ देगी वापस आऊंगी सर्थ एक तीर से कई शिकार कॉंग्रस लगातार हासिये पे जा रह लगातियां है आर्म ट्विस्टिंग कॉंग्रेस का भी कर रही थी कॉंग्रेस को समझ में आ गया देखे होना क्या क्या है कॉंग्रेस ने यह क्यूं किया इसके पहले सोनिया गांधी जी सारी चीजे देखती थी अब असोसता या एज के कारण उन्होंने यह पूरा ट्रां उन्हीं दी गई ठीक यही काम यहां पर प्रियंका गांधी को किया जा रहा है तीसरा सबसे बड़ा काम यह कर रहे हैं देखें कॉंटीशन बिदिन कॉंटीशन इंटर्नल जो कॉंटीशन को मिल रहा था कॉंग्रेस के सबसे बड़े जो उनके पैर खीचने वाले थे कॉंटीशन या चुनोती मिल रही थी वो उनके सहयोगी दलों से मिल रही थी सबाबस पासे तो सहयोगी दलों को भी कहीं न कहीं जो है घेरे में लेने के लिए उनके उपर दबदबा बनाने का भी काम यह प्र पर्शेप्शन एक इंद्रा की तरह बन रहा है ठीक है पब्लीक अपने आप पर्सेप्शन जो है ड़करेंगी लेकिन इसके मेजर ग्रेटर गेंप्लान क्या है यह चीज मैं आपको बताता हूं अगर कॉंग्रेस ने अच्छे तरीके से प्रियंका गांधी की लांचिं कर करेंगी जो कि पूरे के भारती राजनी हो सकता है 2019 में जो 400 प्लस या 300 प्लस का फार्मूला है वह सकसर नहों पाए वह बहुत कुछ कुछ कॉंटेंट कर दे तो मल्टीपल एंगल से देखा जाया तो कॉंग्रेस के पास एक ही रास्ता बचा है कि प्रियंका गांधी को प्लस को जो है कॉंटेंट किया जाए कि इंटर्नल फाइट जो हो रही है समाजवादी पार्टी बसपा छेत्री दल एलाइंस के जो लोग इनको प्रेशर डालते हैं कॉंग्रेस उसके कारण भी आगे नहीं बढ़ पा रही उनको भी साइट किया जाए तीसरा यह है कि कॉं जिए दो मदाय जानत है मिश्वाद है विट आप करण दूसरा नहीं कि कहाने मिए था इसके मामले इसके मामले में था लागा दास कॉई कर लागार को सब्सक्क्राइब मेरा सवाल यह है परसेप्शन बदलने में लोगों का समय नहीं लगता है आप समझे गंबीता को एक मेगा शो करने के लिए वहाँ पर जा रही है पूरी तरह से चुनौती दे रही है सीम योगी को और प्रदान मंत्री नेंद्र मोधी को इतना सीडियस लेना चाहिए कि आपक की पार्टी के लिए अच्छा नहीं होगा राष्टे मासची बोलेंगे यह जरूर बोलेंगे कि देखिए मेरे हजबेंड को गलत गलत तरीके से फसाया जा रहा है मनी लॉंडरिंग में या दलाली में बतातरों मैं यह कई फसाया चीज़े आएंगी चरूर निकले क्यों कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं राष्टे मासची बनाने कारण यह भी है क्योंकि सोनिया जी और राहूल गंदी जो इनके राष्टे अध्यक्स है कांग्रेस के मनोज या दफ जी किस तरह से लेंगे इसको क्योंकि अब देखिए प्रियंका गांधी महिलाओं के लिए कहीं ना कहीं अगर वो अपने आपको प्रोजेक्ट कर रही है या उनको प्रोजेक्ट किया जा रहा है तो महिला सशक्ति करन को लेकर महिला ताकत को लेकर महिला वोट बैंक को लेकर सेंध नहीं लग जाएगी क्योंकि मायावती अब तक थी सामने ममता बनर्जी थी सामने लेकिन अब एक चेरा और सामने आ गया है वो है प्रियंका गांधी तो लगता नहीं है कि कहीं न कहीं अब जो मैलाओं का वोट बैंक के वो थोड़ा चिटक जाएगा दिखे नैंसी जी मैं एक छोटी सी टिपड़ी करूँगा उसमें मेरे ख्याल से आपको और आपके दर्सकों को इस बात की समझ काईदे से आ जाएगी उत्तर प्रदेश के परिपेच्छ में हम अगर बीजेपी से दो तरीके से लड़ाई लड़ सकते हैं एक दो हजार बारा का चुनाओ परसंटेज जिसका परसंटेज अगर तीनों पार्टियों का मिला दीजिए तो साड़े 58-69 के करीब होता है और अगर हम हारा हुआ मिला दे 2017 का जो हारा हुआ ओर परसंटेज था अगर उसको मिलाते हैं तो वह बनता है लगबग लगबग 47 परसंट के आसपास बीजेपी की कितनी ताकत है कि इस ओर परसंटेज को क्रास करेगी रही बात कॉंग्रेस की तो कॉंग्रेस राष्टी दल है हम उनको मुबारक बात देते हैं कि वह बीजेपी के सामने पूरी ताकत से लड़े और कम से कम ये न कहने को रहे हारने के बाद कि बीजेपी कहे कि सारे कठाओं के चुना लोड़े थे निश्चित तोर पे ओटों का बटवारा होगा ओटों के बटवारे से अगर वीजेपी फायदा ले सकती तो ले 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 लेकिन हमारा जो हारा हुआ ओट परसंटेज है 47 वहां से हमारी सुरुवात होगी गिंति इसके बात कहां तक आपके पास आउंगी ब्रैंका गांधी को कुर्वियों ब्रामनों गैर ठाकु सवर्णों का समर्थन कहीं न कहीं एक बाद फिससे हासिल करना होगा यह जम्मेदारी तो उनके उपर होगी ना और ऐसे में लग रहा है कि अगर हम पूर्वी छेतर की बात करें पूर्वी उत वो पूरे देश्ट को जानना चाहिए ब्राह्मन थे मुसल्मान थे और हमारे दलीद भाई थे और यह तीनों वोटर एक साथ जब कांग्रेस के साथ जूड़ते थे तो पूरे देश्ट में कांग्रेस 50 साल से खड़ी रही लेकिन धीरे से दलीतों की पार्टी मायवती ने मदबूत कर लिया और यही कारण है कांग्रेस को जो मूल ओटर थे वो कांग्रेस से चले गए ओटर अगर नहीं साथ पाएगा कोई पालती ओटर को साथना जरूरी है पंप्लेट और पोस्टर और कारले फूल माला सजादी उससे कोई मतलब नहीं उत्तर परदेश की राज लखे रहें यह सबसे बड़ी पार्टियों की जीत होती है तो जातिगत गुणाभाद के अलावा भी कहीं ना कहीं मैला वोट बैंक को साथने की कोशिश यहां पर की जाएगी प्रियंका गांधी का मेगा रोड शो शुरू होने वाला लेकिन उससे पहले इसकी बार की को हम समझने की आखिरकार प्रियंका गांधी को सामने प्रोजेक्ट क्यों किया गया है प्रियंका गांधी के उपर इतनी बड़ी जिम्मधारी क्यों दी गई है लेकिन इसको समझना होगा मैं प्रदीप जी आपके पास आऊंगी और इस समझना चाहूंगी आपके जरिये भी क् तरह तो यह जम्हदारी पंति है कि लेकिनी कहीं नाज़गी तो है आपसे ब्रामनों की नाज़गी आपसे है S.E.S.T.E. Act को लेकर जो सुप्रीम कोड का आदेश आया उसके पला टाप गए उसकी नराज़गी भी है किस तरह से अगरम प्रदेश की बात करें वहाँ पर जो जाटव है उसका वर्चस जो है वो आगे बढ़ता हुए नजर आ रहा है गया जाटव या जाटव की बात करो तो वो नराज़गी भी है इसको समझना होगा कि कहीं ऐसा नहों यह वोट बैंक एक जो रास्ता ओप्षन जो चाहता है कि ऑप्षन सामने आजा वो ओप्षन दिख रहा है प्रेंक जी आ रही है अपने पार्टी का रोड़ शो करेंगी हर पार्टी करती है चाहें कोई दलो अन्य दलो हम भी करते हैं ऐसा नहीं है ठीक है तोड़ा सा चीजे लोगों का कुछ दिन के लिए ध्यान भठकता है बाकी देखिए चुनाओ का टाइम है महल चुनाओ बन प्रेंक जी क्या कहते हैं किस तरह किसे रणीती बनाती है हम लोग भी अपनी रणीती जो हमारी बनेगी हमारी द्यान पूरवक्ष थीक है पार्टी ने के सुनिया जी का इतना बड़ा प्रभारी बनाया है पूरवांचल का और उन्हें वहां भीजा जा रहा है तो थोड़ हो निकलेगा रोड से तो देखेंगी अच्छा है मगर यह है ठीक है हमारा भी कर देख विचार तो है बाकी तो रणीती मत जो होगा कि आपका जो रुक है वह समाझ जा रहा है कि मिश्टा जी और रजा रिजवी जी आप दोनों के इससे इस पर पॉइंट लेना चाहूंग से बाच पास से हम बात करें तो तो क्या लगता है कि इसका इस एंगल को समझें तो क्या प्रियंका गांधी के फेवर में जाता हुआ नजर आ सकता है या फिर एक मातरी हम समझे किस से विक शो मातर है नैंसी देखिए मुझे लगता है कॉंग्रेस गंभीर है अलांकि अभी दिल्ली काफी दूर है मैं यह बोलना चाहूंगा आगे अगर इन्होंने अच्छा काम किया तो प्रियंका गांधी डेफिनेटली एक ऐसे पॉलेटिकल ट्रिगर की तरह यहां पे काम कर रही है जो कि देखिए होता क्या है इंद्रा गांधी के बाद अगर देखा जाया तो रोकना चाहूंगी सवक्त लाइफ तस्वीरे सामने आ रही है और काफील आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको लगता दिखाते जा रहे हैं जो भी अपडेट है तो तस्वीरे हैं काफील आगे बड़ता हुआ नजर आ रहा है तो इंद्रा यूग के बाद प्रियंका युद की यूद की बारी है क्या ये सवाल लगतार बणा हुआ है। तस्वीरे सामने कांगरिस मास्चिफ कापत समालने के बाद पहली बार है सोन वाहरा ने कि आज प सामने होगा मायावती ममता बनर जी यह दो फेस ऐसे थे कि लग रहा था कि विपक्ष के पाथ बिल्कुल अगर महिला वोट की अगर बात की जाए तो वहां जाता हुआ नजरा लेकिन आप एक और जो है ऑप्शन सामने है नैंसी देखिए आपकी बात सही है शीर सनेत्री तु इसमिती इरानी जी है मायावती जी है इन सब का भी जो है प्रभुत जो है प्रियंका गांधी के आने के कारण कम होगा किसी नी किसी तरीके से उनको नुक्सान पहुंचेगा इसका फैदा कॉंग्रेस को जाएगा महिलाएं भी अपने आपको कोरियेट करेंगी प्रियंका गांधी देखें ये एक चुनावी चुनोतियां हैं मैं यह नहीं बोलता हूं कि कॉंग्रेस एकदम से 500 में से 400 सीट ले जाएगी बीजेपी हार जाएगी सपा बसपा हार जाएगी वो आगे कैसा काम होता है लेकिन महिला है देखें इंद्रा गांधी के टाइम पे भी ये बोला जाता था घर में भी बोलते थे लेडिस को कि भाई आपकी सरकार है यानि महिला जो है प्रदान मंतरी थी तो पब्लिक के परसेप्शन को डिबलट करने का परसेप्ट करने का अपना अपना तरीका होता है बश कि यह सवाल किया था लेकिन फिर भारतिक जन्ता पार्टी की सरकार दीमे दीमे जी चूट देती चली गई पहले छूट बहुत बड़ा था 28 परसेंट था फिर 18 परसेंट पर आया तो दीमे दीमे छूट लेकर की आई तो उससे जो व्यापारी वर गए वो जरा से खुश किसानों को इन्होंने 6,000 रुपए जो है महीने देने की बात की है 500 रुपए महीने की तीन टाइमे देने से इससे किसान बहुत खुश हुआ प्रियांका गांदी का रोड शो है आज और बारा बजे ये रोड शो शुरू हो जाएगा क्योंकि लखनाओ एरपोर्ट से शुरू होगा और पार्टी कारल तक पहुंचेगा लिकिन ये जो इतना लंबा रोड शो जाने वाला है मकसद एक है सीधा जुरनाल लोगों के पाये थे अब तो कॉंग्रश ने भी राग अलापना शुरूं कर दिया कि हम आएंगे तो मन बनाँगे अब तो हर पार्टी के लिए लेकvals नदिर ना कही से मनांगे लेकिन सबौन के कि सबन्नों के लिए जो योजना अभी लोकसभा के अंदर जो बताई गी तिया रक्षण की वहीं बताई गिए सबने ठीक है समझदार है उन्हें सब कुछ पता है देश कौन चलाना है किसको चलाना है माने मोदी जी के को आगे को ऑप्शन दूसरा नहीं है को यह और सबन्नो अब देखे नाम पर यह वोट के नाम पर कुम्ब में काबिनेट बैठा को गई वोट के नाम पर देखिए ना कुम्ब में प्रियंका गांधी भी पहुंच गई आस्था की डुक्या लगाने करें अपने भाई राहूल गांधी के साथ एक मिन वापस आपके पास आउंगी म या एक नमबर अपना बना ले तो अब वहां पर जो हैं अखिलेश या तब भी पहुंच गए वहां पर प्रियंका गांधी भी अपने भाई के साथ पहुंच गई तो लोगों को लुबहाने के लिए कुछ भी चलेगा देखे नैसी जी समाजवादी पार्टी धार्म को आस्था के रूप में सिर्फ देखती है बीजेपी के लोग निश्चित तोर पे उसको अगर लोट के रूप में करन्वर्ट करना चाहते तो करें उनका अपना राजनीतिक स्टाइल हो सकते हैं लेकिन इनके पास दूसरा क नेता से प्रवक्ता से इस बात को सुना कि 2019 का चुनाओ जो हम लड़ेंगे वो हम विकास के नाम पे लड़ेंगे मोदी जी के कामों के नाम पे लड़ेंगे एक बार भी इस बात को उन्हों नहीं नहीं करना कहा है और ना कामों को गिनाने की कोसिस करिए तर आपके पार्ट जिसे किसी तरीके का नहीं जो पूजी वाद की विचारधारा है मोधी के रूप में चुकि नारा लगा था अपकी बार मोधी सरकार और सिर्फ मोधी इसको इस देश में फायदा हुआ है आम जन्मानस को नहीं वा ना आपका ना मेरा ना हमारे साथ पैनल में बठे हुए जवानों की सरकार विरोजगारों की सरकार के रूप में स्थापित 2019 में जो सरकार है कि अचानक से प्रियंका गादी का ये रोज शो के इस ओर इशारा कर रहा है सार कि रॉबर्ट वार्टर को चुबाने की कोशिश की जारी है उसमें कभी समाजवादियों को मेरे सवाल का जवाब दीजिए क्या प्रियंका गादी को सामने लाकर वेगा शो करना क्या कोशिश की जारी है कि रॉबर्ट वार्टर को चुबामला है उसमें पर्दा डाला जाए इसका जवाब दीजिए अब ने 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 ये ये बिल्कुल बे बुनियादी बात है अगर रावर्ट जी लगातार सुनवा एडी उनसे पूस्ताच कर रही है वो कई कई घंटे बैटके अगर उन एडी का सयोग कर रहे हैं तो निसित तोर पे इसमें किसी तरीके का कोई बो नहीं है हाँ मोदी जो इस दे रावर्ट जी क्या कहेंगे देखें मैं आपको बता हूँ जो ये रावर्ट बार्डरा का आप बोल रहे हैं देखें मैं ये तो मान सकता हूँ कि बाई चुनाव के पर ठैर ये कोड का मामला है लेकिन ये है कि ठीक चुनावी टाइम के पहले ये सारी चीज़े शुरू हो रहुल गांदी ने खुद खुलम खुला बोल दिया मैं किसी का पक्ष नहीं ले रहा हूँ उन्होंने अभी दो दिन पहले खुलम खुला बोल दिया कि आपको रावर्ट बार्डरा से पूस्ताच करनी है चिदंबरन साहब से करनी है करिए लेकिन राफेल पे जवाब करनी है यह है कि इस्टेटिक वे में प्रियंका गांधी की डिमान बहुत पहले से चल रही थी इसके मल्टी लेयर मल्टी फेरस बेनिफिट कॉंग्रेस को मिलेंगे 5-6 लेयर मतलब 2-3 लेयर के नहीं 5-6 लेयर के जो कि मैंने आपको बताए और कॉंग्रेस इसको देखे हर जो चाहती है ना सफा बस्पा सब चाहती है हम आगे बढ़े हमारे सामने कोई नहों हमें सहयोगी दलों का भी साथ ना लेना पड़े इसके चाहती है तो जो जितने अधूरे सपने हैं जो टास्क है कॉंग्रेस को यह दिखा है और एक तरह से प्रोजेक्ट एक बड़ी बैक तो क्या लग रहा है कि इसके जरीए पूरी कोशिश तो की जारी है ना कि वापस जो खुई हुई जमीन है कॉंग्रेस उसको साथ लेगे लगता है काम्याप हो पाई कि इसके जरीए पाँच सभाब होने के बाद तीन राज़्यों में जो कांग्रेस पर रशन किया है तो उसका अपना कहीं नहीं मनोबल उंचा है फिसमें कोज हो राए ने फिक ए लेकिन उसका लोग उसका लोग सभा तरहीं और वेभश जिता पाते हैं यह बहुत बड़ा परस्तिन है वह अभी बाते जनता पाड़ी जो किसानों को 6,000 दिया है कांग्रेस के लोग करें ते बहुत छोटा पैसा है तो हमारे कहना था कि पचास साल में जब आपकी सरकार थी तो आप भी दे रहेते इतना छोटा से इतना ही छोटा दे रहेते लेकिन आपने नहीं दिया अभी दस परसे वंकोनी जाओंगे लेकिन वापस आपके पास ही वापस आके इस पर दुबारा से वेज़ार करूंगे लेकिन दो तस्वीरे गांधी को मा दुर्गा के रूप में बेहन प्रेंका जी तो दुर्गा इंद्रा गांधी को भी कहा गया था क्या वही दुर्गा वापस आ गई है प्रेंका गांधी की दूसरी इंद्रा गांधी देश की दूसरी इंद्रा गांधी एक तरफ जो है दुर्गा का अफ्तार बत क्या समझना चाहिए रजार इजवी साब वापस आपके पास आऊंगी दो तस्वीरे हैं मा दुर्गा का रूप प्रेंका जी और प्रेंका जी देश की दूसरी इंद्रा गांधी क्या मानले इंद्रा इस बैक और इसके जरीए इस नारे के जरीए जिस बात का जिक्र हम अभी कर रहे थे जो आप कहे रहे थे कि ठीक है चुनावों में जीत मेली है तीन राज्यों में तो अब लग रहा है कि वाकई यह जीत अब आगे की सफलता के लिए सायक हो सकती है बापिस आँगी रजाब साब आपके पास इस बीच एक और तस्वीर हम आपको दिखाएंगे जो सेलिब्रेशन की आजारा है वो तस्वीर आपको दिखाते कारिकरता हमें उत्सा है जोश है और यहाँ पर सेलिब्रेशन की तस्वीरे सामने आ रही हैं कारिकरता पोस्टर्स लेकर होडिंग्स लेकर स्वागत में जुटे हुए हैं और आपको बजा दे कि तस्वीर देखिए जहाँ पर तमाम कारिकरता अपज़ चुके हैं और धोन नगारों के साथ स्वागत किया जाएगा मा सच्छिब बनने के बाद प्रियांका गांधी का पहला रोड शो है और देखिए तयारी देखिए आपर पूरी कोशिश की जारी है कि कारिकरताओं का जोश है किस तरह से कम नहीं होना चाहिए जोश तभी बढ़ गया जब आडियो क्लिप सामने आया आडियो क्लिप में कहा प्रियांका गांधी ने कि मैं आप आ रही हूँ आपके बीच, आपके साथ, उन गरीब लोगों के बीच में, उन महिलाओं के बीच में सबके साथ एक जुट होकर आगे बढ़ती भी नज़र आओंगी तो चलिए, तो यह तस्वीरे आप देख रहे हैं, इंद्रा युग के बाद अप प्रियंका युग और इस युग को समझिए क्योंकि तस्वीरे जो बया कर रही हैं, उसमें कारी करता हों का जोश दिखाई दिरा है एक बार रूट आपको दिखाएंगे कि कहां से कहां तक यह काफिला आगे बढ़ता हुआ पहुँचेगा, एक लंबा काफिला है क्योंकि लखनाओ एरपोर्ट से निकलता हुआ यह काफिला पहुँचेगा, कॉंग्रेस के मुख्याले नहरु भवन तक, तो यह रूट की जानकारी आपको देते हैं, तो आपको बता दे कि प्रेंका गांधी जो है लगातार, प्रेंका गांधी का जो यह काफिला चलेगा, जिस गाड़ी में सवारों कर जाएंगी, इसकी शिर्वात होगी लखनाओ एरपोर्ट से और इससे आगे बढ़ती हुए, जो काफिला हैं जो हॉस्पिटल है, वहां से होते हुए, आलम बाग चौराहा है, जो है, वहां पर पहुँचेंगे, फिर उसके बाद काफिला नथा होटल तिराहा पर पहुचेगा, तो यह बढ़ते जाएंगे, इस तरह से हुसेन गंच जो है, इनका काफिला आगे बढ़ेगा, और यह 12 से 15 किलो मिटर का पूरा रोड शो है, तो लाल बाग गर्स कॉलेज के पास से भी होते हुए, गुजरेगा, डी एसो चराहा इसको भी कवर किया जाएगा, तो यह जानकारी हम आपको दे रहे हैं, इस ग्राफिक्स के जरीए, राज भवन यह काफिला आगे बढ़ेगा, व हमने आपको दिखा दिया है, रजा रिजवी साहब वापस आपके पास आऊंगी, रहता है, वो हमाज साथ जो यह अब नहीं है, हमाज साथ दुबारा जोड़ेंगे, लेकिन एके मिश्णा जी, कैसे समझें, क्योंकि देखिए, मैं चीज एक बात का जिक्र करूंगी, जब जब वो चिनावी मैदान में उच्छी थी, उनके चचेरे भाई उनके सामने आए थी, और तब जब वो कॉंग्रेस से अलग होके प्रोजेक्ट खुद को करते हुए नजर आए थे, तो उन्होंने सोनिया गांदी ने साफ एक शब्त में कहा था, पस एक लाइन में यह कहा कि आप उस व्यक्ति को चुनाव में ला रहे हैं, कि जो मेरे खिलाफ खड़ा हो रहे हैं, हमारे परिवार ही आपका परिवार है, आपके परिवार के खिलाफ खड़ा हो रहे हैं, ऐसे व्यक्ति को आप चुनाव में लाकर मत देना चाहेंगे, सिर्फ एक ये लाइन, सुने गांधी को जिता गई थी जीत दे गई थी तो इसा ना हो कि वहीं से दौर वापस आ जाए और इसलिए का रहा है कि इंद्रिया इस बैक क्या है कि इंद्रिया गांधी का काल कॉंग्रेस के लिए बड़ा स्वर्णिम काल था और बहुत सारी अचीवमेंट वहां पे हुई थी बाई ये पीछे के 10 साल में जो गटबंधन सरकार रही है उसमें इतनी अचीवमेंट नहीं हुई जो कि इंद्रा गांधी के टाइम पे हुई कॉंग्रेस के लिए वो सुर्णिम काल था तो कहीं न कहीं पब्लिक के दिमाख में ये रिमाइंडर डालने के लिए उनको रिमा हैंगे तो प्रियंका गांधी जी का definitely मिलता है hair style वगरा ये सारी चीजे देखिए बोलने का जो तरीका है हलां कि बहुत सारी चीजे नहीं मिलती है इंद्रा गांधी जो है बड़ी firm determined थी वह उनके भासर से इन सब चीजों से पता चलता था लेकिन फिलाल प्रियंका गांध की कोशिस की जा रही है और ये strategic तरीके होते हैं मैं फिर बोलता हूँ दिल्ली अभी बहुत दूर है देखे बीजेपी के अंदर ताकत बहुत है ये बहुत discipline है इनकी रड़नीतिक छमता बहुत है इतना आसान नहीं है लेकिन हाँ अगर अच्छे तरीके से काम किया जाए त आपको नहीं लगता राहूल गांदी ने कोशिश तो की है क्रिशी के मुद्दे को लेकर क्रिशी संकट को लेकर किसानों के रुप को बदलने की किसान नराज दिखाई दे रहा है व्यपारी नराज दिखाई दे रहे हैं कहीं न कहीं कितने भी बदलाव की जिए लेकिन किसानों के साथ क्या है मैं आपको बताता हूं बहुत बड़ा वोट बैंक है और सबसे यह किसान लोग जो है किसी भी चुनाओं को जिताने हैं हराने में बहुत अहम भूम क्या निभाते हैं पीशे के तीन चुनाओं हमने देख लिए इसलिए रिनमाफिय वगरा हुई है सार बजट जब पेश किया गया तो यहां पर सिर्फ 6,000 रुपे का इलान किया गया यह मात्र काफी होगा किसान अगर सो जाए तो भूके हम लोग सो भूके रहेंगे नहीं है तो आपका वोट आता किसान नहीं है वोट बैंक जनता है हम लोग दरम के राजीती नहीं करते मिश्रा जी हम लोग जाती वार क्यों बोलते हैं सब सरकार के दायरे में लोग सीज़े आते हो काम सरकार करती है इस एफम न्यूज के माध्यम से भी जनता को यही कहना चाहूंगा कि वोट डालना आपका जनुसी दाधिकार है आप अपने घर से निकलिए और वोट डालिए वोट डालना है मगर वोट डालने तो निकलिए आप किसी को बना रहे हैं ठीक है जाती कि कुछ लोगोंने re-party है कि हम लोग भाठेश वाजिती नहीं करते है हम लोग मेंदी करने कि जाती है किस की तुरफ इशारात दिखाई दे कि लगे अधित प्रदीब जी ऊंप K.W. जोपने की कोसिस कर exclusively भी मिर्ज्य पावडर इन को साथ मेरे खाल से redundnets को आँखों में पहुंचने ही वाला है। अबकी बार मोधी सरकार की नाम से सरकार बनाने वाले, मोधी किसी, मुझे नहीं लगता है कि देश के प्राइम मिनस्टर का नाम है, उनकी जाती है। दूसरे को बताने की कोसिस करते हैं, वही मैंने कहा था ना कि ठीक है निस्टित तोर पे उनका उनकी कास्ट इस देश में पंद्रा परसंट में नहीं होगी लेकिन एक बात था है कि पूजीवाद का एक परसंटे जिर्धारिक है। क्यों हो तमाम सारे नेताओं को आप लगातार वरिता देते चले जा रहे हैं। क्यों होगी तो गर्वंदन कर दिया हैं तर रास्टिय पार्टी के लिए कि इसको करेंगे आप प्रजेक्ट कि अगर पूरी हो जाने देंगी तो उसी में सारी चीज़ आजाएं। मैं यही कह रहा हूँ कि देखें बीजेपी अंतरस्ट ये पार्टी ये वो अलग बात की प्रदान मंतरी वो इंदोस्तान के हैं। क्या उनको राजभर जी की जरुत नहीं पढ़ रही है उत्तर प्रदेश में या राजभर जी के साथ गड़बंदन नहीं करेंगे। क्या वो अपना दल के साथ गड़बंदन थोड़ देंगे। क्या वो सिवसेना से गड़बंदन हटा देंगे। क्या सिवसे ना इनके खिलाब उत्तर प्रदेस में चुनाव लड़ेगी सारी बातों को समझे और हमें गड़बंदन की जरूत इसलिए पड़ी है कहीं न कहीं कि ये बीजेपी मूल रूप से जो अपने आपको राष्टी पार्टी कहती है लेकिन वो प्रदेसिक पार्टियो सो भी छोटी और परसंटेज के साथ अब एक नहीं तरीके से साथ गड़बंदन किया था ना उनको जवाब लेकिन के लिए मैं उसे चाहूंगा यह बताईए कि हम बेट का समाज किसके लिए बना कांगरे से खिलाब बना ठीक है जी लोहिया किसके लिए बने लोहिया जी कि किस के लिए निए कांग्रिश के लिए ना जी तो पीस्ता… प्रदीब जी और सीधे रूख करूँगी इस वक्की बड़ी खबर का सीधे इस वक्की बड़ी खबर करते वह आपको बता दूँ प्रियंका से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर चीवी स्क्रीन पर तो सुनिया गांधी के घर पहुंची है प्रियंका तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं भरी चनौति हैं बिजे पी के लिए कित Bennett बैंक कोशिश पर रहें लेकिन आखिर्का-वाला है ऑर सुनिय गांदी से मिलने के लिए पहुंची है प्रेंका गांदी प्रेंका से जोड़िशकी बड़ी gusta γιαänge हैं की सुनिय गांदी से मिलने के लिए पहुंची है तो बड़ी कबर पहले इस पर एके मिश्राद जी आपका रिक्षिन लोगी सुने गांदी से मिलने के लिए पहुंची परेंगा कि अगर आप किसी चीज की शुप शुरुआत करने जा रहे हैं तो बड़े बुज़ुर्गों से मिल करके जाएए तो मुझे लगता है कि इस भावना से ओध प्रोथ हो करके वो एक तरीके से आशिरवाद लेने के लिए गई होंगी मिलने के लिए गई होंगी कि इसका परपस यही पिए है कि सोनिय गांधी अब सन्यास लेने जा रही है नहीं वह मैंने आपको शुरू में ही बोला देखे मैंने बोला था कि पांच टास्क हैं जो कॉंग्रेस इससे करना चाहती है सबसे पहला टास्क यही था कि सोनिया गांधी में भी पॉस्बिल डायरेक्ट या इंडायरेक्ट वे में यह होता है नहीं जैसे कि अपनी विरासत को सौप देना घर के बड़े बुजूर्ग जो होते हैं तो वो डिफनेटली अगर इनके दोनों बच्चे प्रियंका गांधी और राहूल गांधी अगर एक्टिव हो गए तो दीरे-दीरे करके सोनिया गांधी शिफ्ट हो जाएंगी जो है और वो पीछे से जो गाइडलाइन देना होगा ये भी एक टास्क है कि कैसे करके आप कॉंग्रेस की कमान नए लोगों के हाथ में दिया जाए क्योंकि उमर भी हो चली ये देखे मुलायम सिंग यादो जी ने भी तो यही किया दीरे-दीरे अकलेश यादो जी को दिया लालू परसाद यादो जी ने भी प्लैंड तरीके से अपने ललखों को राजिनीत में जो है उनके पैर को जो है अच्छे तरीके से जमाया तो ये अब एक परंपरा है राजनेतिक पार्टियों में तो सारे लोग चाहेंगे कि भाई हमारे बाद हमारा उत्तरा दिकारी कौन हो उसको अपने आपके सामने ही लोग उसको स्टेमिस कर देना चाहते हैं मनों जी किस तरह से इसको ले रहे अगर सोने गांधी मान लीजिए सन्यास दे लेती है क्योंकि आप तो उनकी बेटी और बेटा दोनों ही राजिती में आ चुके एक बाद सचिव है एक अध्यक्ष है जिम्हदारी अब उनके कंदों पर है पार्टी की कमान जो उनकी पास खकी और किस तरह से ले रहे हमें कि बीजेपी तो इसकο बता रहे है कि बीजेपी को कहना चाहूंगा चुकि कहीं न कहीं वही लोग परिवारवाद पे बात और प्रशने खड़े कर रहे हैं जुन लोगों का अपना कोई मेरे ख्याल से राजनीतिक विरासत जिनके पास देने के लिए कोई वेक्टिन नहीं है अधिश्यादव जी भी मुलायम सिंग के बेटें यहां पर भी परिवारवाद का रोप लग रहा है तो नैंसी जी लोग तंत्र है रास तंत्र नहीं है अगर किसी को जिम्मेदारी पार्टी के दोरा दी जाती है तो इसके बात के दोरा चुने जाते हैं जनता के लिए चुने जाते हैं क्या पार्टी रानी जी अप प्रियंका जी के खिलाब चुनाओं में उतरेंगी यह बीजेपी के लोग गिरूर बताएं लगेंगी जहां से अच्छा लगे सुल्तानपूर से लड़ें यहां वामेठी से लड़ें मैं बलकुल पूशना चाहता हूँ ठोड़ाँ जी कहां गायब कर दिया अप लोगों ने दिखते नहीं चैर्चा करूंगी क्योंकि प्रैंका गांधी अब यहां पर सामने चुनावी मैदान पर आ चुकी है